जय हिंद दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों मैं PRAMOD ARORA आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rojgar with Pramod में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग टाइम, Distance, speed से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न पर डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाते हैं। विश्वास करता हूं कि आपको समझ में आएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन आ गया है, तो आप लोग एक बार सवाल को पढ़िए और सवाल को समझिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन में कहा गया है, यदि राम तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो वह अपने विद्यालय छः मिनट देरी से पहुंचता है, परंतु यदि वह चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता तो वह निर्धारित समय से चार मिनट पहले पहुंच जाता। उसके घर और विद्यालय के बीच की दूरी क्या है? दोस्तों मैं इसको लगाने के तीन तरीके बताऊंगा और सबसे जो अब आप तीनों तरीके में से आप कोई भी तरीका से सवाल लगा सकते हैं, बस आपको समझ में आना चाहिए। तो चलिए अभी मैं इसको बताता हूँ। पहले इसको मैं रेशियो मेथड से बताता हूँ कि रेशियो से आप सवाल को कैसे लगाएंगे, ध्यान से समझिएगा। राम तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, चलता है कितनी, पहले कित-, किस चाल से चलता है? तो पहले वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। यहाँ पर speed है, ये speed का रेशियो मैं लिख रहा हूँ। तो ऐसा होने में क्या होता है, जब तीन के speed से चलता है तो वह छः मिनट देरी से पहुंचता है, छः मिनट देरी से। बात को समझने का प्रयास करिएगा। देरी का मतलब क्या होता है, जैसे मान के चलिए आप कहीं जाना चाहते हैं, आपको कहीं जाना है, मान के चलिए आप आठ बजे वहाँ पर जा, आपको आठ बजे वहाँ पर पहुँचना था, लेकिन हुआ क्या, आप चलते गए चलते गए चलते गए, देखिए कि आपने कि हमने आठ बजकर छः मिनट पर पहुंचा। इसका मतलब क्या हुआ कि आपने छः मिनट समय एक्स्ट्रा ले लिया, यानी आप छः मिनट देर हैं, छः मिनट आप लेट कर दिए हैं। बात समझ पाए? तो देर जब होगा तो इसका मतलब आपने समय एक्स्ट्रा ले लिया है, तो समय एक्स्ट्रा ले लिया इसका मतलब प्लस का छः हो जाएगा, कोई दिक्कत। लेकिन आगे कहा है कि यदि वह चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता, अगर उसका चाल चार किलोमीटर प्रति घंटा होता तो चार मिनट पहले पहुंच जाता। तो पहले पहुंचने का कंडीशन क्या है कि वही चीजें, जब आपको आठ बजे पहुंचना था लेकिन इस बार आप चार मिनट पहले ही वहां पर पहुंच के बैठे हैं, यानी आ, आपने सात बज के छप्पन मिनट पर ही वहां पर पहुंच गया। तो इस कंडीशन में क्या है कि आपने समय चार मिनट बचा लिया है, आपने चार मिनट का समय क्या कर दिया है, बचा लिया है। तो जब आप समय से पहले पहुंच जाएंगे तो इसका मतलब आपने चार मिनट समय बचा लिया है, जिसका मतलब माइनस चार कर देंगे। कोई दिक्कत है दोस्तों बताइए। ठीक, दूरी तो सेम है, दूरी तो बदलने वाला है नहीं, आपके विद्यालय और घर से दूरी जो है बीच की, वो तो ऐसा है नहीं कि इस speed से चलेंगे तो दूरी कुछ और होगा, दूसरे speed से चलेंगे दूरी कुछ और होगा, ऐसा तो है नहीं, दूरी तो सेम है। दोस्त जब दूरी कांस्टेंट होती है, दूरी जब नहीं बदलती है, तो चाल का जस्ट उल्टा टाइम होता है। तो टाइम का speed क्या हो जाएगा, टाइम का speed फोर थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हो जाएगा टाइम का speed. यहाँ से समय का अंतर कितना हो रहा है, तीन और एक का, तीन और चार का अंतर एक हो रहा है, और यहाँ से समय का अंतर क्या हो रहा है, यहाँ पर प्लस यहाँ पर माइनस, जब लेट और पहले पहुँचते हैं तो जुट जाता है, तो छः चार दस हो जाएगा, छः चार दस हो जाएगा। अब यहाँ से आप निकाल लेंगे, ये मिनट है, इसको घंटा में बदलेंगे, साठ से भाग देंगे, घंटा बदल गया। अब इस एक का मान आप इसमें भी रख सकते हैं, इसमें भी रख सकते हैं। तो अगर आप चार में रखेंगे, एक का मान अगर आप चार में रखेंगे तो यहाँ से आपको चाल तीन लेना पड़ेगा। तो यानी हम कह सकते हैं, अगर हम यहाँ पर रखते हैं, चार का मान निकालना चाहते हैं तो हो जाएगा दस बटे साठ गुना चार, ठीक। ये हो गया समय, यह क्या हो गया, यह हो गया समय। और हम जानते हैं कि दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। तो चाल क्या है, यहाँ से तीन लेना है आपको, समय क्या है दस बटे साठ गुना चार, जीरो से जीरो कटेगा, तीन से काटेंगे तीन दूना छः, दो से काटेंगे दो दूना चार, तो दूरी हो जाएगा यहाँ से दो किलोमीटर। इसकी दूरी होगा दो किलोमीटर, दो किलोमीटर इसका सही उत्तर है। आपने रेशियो मेथड समझ गया। अब हम बात करते हैं इसको एलसीएम मेथड से कैसे लगा सकते हैं। सवाल वही है, देखिए आपके सामने सवाल दिख रहा है। अब देखिए इसको एलसीएम से हम कैसे लगाएंगे। राम तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, तो तीन किलोमीटर ये चाल हो गया, तीन किलोमीटर प्रति घंटा चाल हो गया, और तीन की चाल से चलता है तो छः मिनट देरी से पहुंचता है, इसका मतलब छः मिनट उसने समय एक्स्ट्रा ले लिया। क्लियर। इसके बाद का चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जब चलता है तो क्या होता है, चार मिनट पहले पहुंच जाता है, यानी वह चार मिनट समय जो है, चार मिनट समय बचा लेता है, चार मिनट समय बचा लेता है। तीन और चार का लघुत्तम निकालेंगे तो हो जाएगा बारह। अब ये जो बारह आ रहा है दोस्त, ये जो बारह है यह है दूरी, क्या है, यह है दूरी। बारह क्या है, दूरी है। समझने का प्रयास करिएगा। आप जानते हैं कि दूरी बराबर होता है चाल गुना समय, दूरी बराबर होता है चाल गुना समय। अगर आप चाल का लघुत्तम निकालेंगे तो दूरी निकल के आएगा, ठीक है। अगर आप चाल का लघुत्तम निकालेंगे तो दूरी निकल के आएगा। बात समझ पा रहे हैं? दूरी निकल के आएगा। जैसे आपने टाइम एंड वर्क आप लोग जब पढ़े हैं तो टाइम एंड वर्क में जो आप लोगों ने देखा है कि देखिए टाइम एंड वर्क में क्या होता है कि जो कार्य होता है, कार्य बराबर क्या होता है, क्षमता गुना समय। समय दिया रहता था, समय का लघुत्तम लेकर आप लघुत्तम लेते थे, जो लघुत्तम होता था वही होता था कार्य। यानी कभी भी अगर ए ए गुना बी बराबर सी है, इस फॉर्म में कोई भी चीज़ लिखा गया है, तो अगर आप चाहे ए का या बी का, इनमें से किसी का लघुत्तम लेंगे तो हमेशा सी के बराबर आएगा। क्लियर है? तो चाल का जब लघुत्तम लेंगे तो क्या आएगा, दूरी आएगा। क्लियर? तो बारह क्या हो गया, दूरी हो गया। ये बारह दूरी हो गया। और आप जानते हैं कि दूरी बरा दूरी में जब आप चाल से भाग देंगे, दूरी में जब चाल से भाग देंगे तो क्या निकलेगा, समय निकलेगा। ठीक, समय निकालने के लिए क्या करते हैं, दूरी में चाल से भाग देते हैं। क्लियर है? अब देखिए, अब तीन से भाग देंगे बारह में तो तीन चौको बारह, चार बार में जाएगा। तो चार क्या है यह, यह चार है समय। चार से भाग देंगे बारह में, तीन बार जाएगा, ये तीन क्या है, समय है। क्लियर? अब यहाँ से समय में कितने का अंतर हो रहा है, एक अनुपात का। लेकिन यहाँ पर कितने का अंतर हो रहा है, तो एक प्लस एक माइनस है, एक लेट है यानी देर है और एक पहले है। तो देर और पहले जब हो दोनों, एक देर हो एक पहले हो, तो इस कंडीशन में दोनों जुट जाएगा समय। तो छः प्लस चार यानी दस हो जाएगा, यहाँ से दस हो जाएगा। ये दस क्या है, मिनट है। ये दस क्या है चला, तो यह है मिनट। आपको क्या निकालना है, दूरी निकालना है। ओके, आप क्या करिए, इसको घंटा में बदल दीजिए। तो घंटा में बदलेंगे साठ से भाग दे देंगे। क्लियर? हमें दूरी निकालना है, हमें बारह अनुपात का मान निकाल, ये वास्तविक दूरी नहीं है बारह है, ये बारह अनुपात है। एक अनुपात का मान अगर दस बट्टे साठ है तो बारह का मान क्या हो जाएगा, बारह बराबर बारह गुना दस बटे साठ, जीरो से जीरो कैंसिल, छः दूना बारह, यानी क्या हो जाएगा यहाँ से दो किलोमीटर। दूरी क्या हो जाएगा, दो किलोमीटर। आप इस मेथड से भी सवाल का आंसर ला सकते हैं। क्लियर है? आपको इस बात का याद रखना है कि दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुना समय। ओके, तो अगर आप चाल का जब लघुत्तम निकालेंगे तो दूरी निकल के आएगा, और दूरी में जब चाल से भाग देंगे तो क्या निकल के आता है, समय। इसमें कोई दिक्कत परेशानी है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, बताइए इसमें कोनो दिक्कत परेशानी है। चलिए, दो तरीका आपने समझा, ये दूसरा मेथड था, यह मेथड नंबर सेकंड था। अब हम बात करते हैं तीसरा मेथड। तीसरा जो मेथड है वह है फार्मूला मेथड।
समझने का प्रयास करिएगा। देखिए सवाल यही है, सवाल को पढ़िए, सवाल तो पढ़ ही लिए होंगे आप लोग, ठीक है भाई। तो चलिए अब देखिए इसको फार्मूला से हम कैसे लगाते हैं। करना क्या है, पहले वह तीन के स्पीड से चलता है, इसके बाद वह चार के स्पीड से चलता है। तीन के स्पीड से चलता है तो छः मिनट का समय वह एक्स्ट्रा लेता है, चार के स्पीड से चलता है तो चार मिनट समय वह बचा लेता है। बटे तीन और चार का अंतर क्या होगा, एक हो जाएगा। ओके, फिर गुणे, गुणे क्या लिखना है, इन समय में अंतर। अच्छा, जो लोग नहीं समझ पा रहे हैं कि कैसे जुट जा रहा है तो ध्यान समझिएगा। जैसे मान के चलिए अगर आपको आठ बजे कहीं जाना था, लेकिन आपने आठ बजे, आठ बजे कहीं जाना था, लेकिन आपने आठ बजे तो नहीं पहुंचा, आप पहुंच जाते हैं वहां पर आठ बजकर छः मिनट पर। बात को ध्यान समझिएगा दोस्त, बात को ध्यान से समझिएगा, हम कैसे दस ला रहे हैं। ठीक, एक स्पीड से चलते हैं, तीन के चाल से चलते हैं तो आपको आठ बज, आठ बज के छः मिनट पे वहाँ पर पहुँचते हैं। लेकिन चाल जैसे ही बढ़ा देते हैं, यानी अब चाल चार कर देते हैं, तो अब क्या हुआ, पहुँचना था आठ बजे, लेकिन कब पहुँच गए, चार मिनट पहले ही पहुँच जाते हैं। तो इसका मतलब सात बजकर छप्पन मिनट में आप पहुँच जाते हैं। तो यहाँ से समय का अंतर क्या हो गया, देखिए जीरो, भाई यहाँ से एक हासिल लेंगे तो एक घंटा हासिल लिया जाएगा, यानी साठ मिनट होगा, तो साठ अब प्लस छः यानी छाछठ मिनट हो जाएगा। यहाँ से घटाएंगे, छः में से छः गया जीरो, छः में से पाँच गया तो एक। तो समय में अंतर क्या गया, दस मिनट। इसीलिए हमने कहा है कि जब कभी भी अगर एक देरी से पहुंचता है, एक पहले पहुंचता है, एक चाल से चलता है देरी से पहुंचता है अपने गंतव्य पर, और दूसरे चाल से चलता है तो पहले ही पहुंच जाता है। देरी और पहले दिया है तो चाल जो इसका समय होगा वह जुटेगा। लेकिन अगर मान के चलिए देरी देरी दिया है, दोनों में लेट होता है तो घटेगा, अगर एक ही जैसा है घटेगा, विपरीत है जुटेगा। क्लियर है? आइए अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो छः चार दस, बट ये घंटा में है, सॉरी ये मिनट में है, तो इसको हमें क्या करना है, घंटा में बदलना है। तो घंटा में बदलने के लिए साठ से भाग कर देंगे। ओके, देखिए यस कटेगा, जीरो जीरो, दो से काटेंगे दो तीन छः, दो दूना चार, तीन से काटेंगे तीन एक कम तीन, दो एक कम दो, तो यहाँ से क्या हो गया दूरी दो किलोमीटर। ये दूरी निकल के आएगा हमेशा, जब इस ऐसे सवाल लगाएंगे तो हमेशा यहाँ से दूरी निकल के आएगा। बस आपको एक बार इस तरीकों को समझना है, ये बहुत शॉर्ट तरीका है दोस्त, बहुत ही शॉर्ट तरीका है, और अगर आप इससे सवाल लगाएंगे तो फटाफट आंसर निकलेगा। हालांकि तीनों ही तरीका बेहतरीन है, बस आपको कौन सा तरीका समझ में आता है, एग्जाम में कौन से तरीका से आप सवाल लगा पाते हैं, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। ओके, चलिए चलिए तो एक बार आप लोग सवाल को पढ़िए, समझिए। चलिए अब आगे पढ़े, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है, जरा बताइए इसका क्या उत्तर होगा। अगर आपने ये सीख लिया है तो आप लोग अब इस वीडियो को पोस्ट करिए, दूसरे प्रश्न का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। आइए दोस्त, दूसरा प्रश्न क्या कहा है कि एक लड़का अपने घर से पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलकर अपने विद्यालय तीन मिनट देरी से पहुंचता है। अब देखिए, मैं तीसरा जो मेथड था, तीसरा जो तरीका हमने बताया है, हम उसी तरीके से सवाल को लगाएंगे। पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो तीन मिनट देरी से अपने विद्यालय में पहुंचता है। इसका मतलब उसने तीन मिनट समय एक्स्ट्रा ले लिया। ओके, आइए, कह रहा है कि अगले दिन वह उसी समय घर से चलता है, लेकिन अपनी गति चार किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ाता है। यानी पहले था पाँच किलोमीटर प्रति घंटा और चार किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया तो कितना हो गया, नौ किलोमीटर प्रति घंटा स्पीड हो गया उसका। और जब नौ की चाल से चलता है तो तीन मिनट पहले ही पहुंच जाता है, यानी तीन मिनट वह समय बचा लेता है। ओके, देखिए ये जो चाल है, चाल का अंतर क्या हो जाएगा, चार, तो समय में अंतर क्या हो जाएगा, यहाँ से इन दोनों का अंतर निकालेंगे चार हो जाएगा। समय का अंतर क्या हो जाएगा, तीन तीन छः, क्योंकि एक प्लस एक माइनस एक लेट है एक पहले है, तो यहाँ से छः बटे साठ करेंगे। छः क्या है, मिनट में है, इसको घंटा में बदलने के लिए साठ से भाग कर देंगे। ओके, देखिए अब यहाँ से छः से काटेंगे, छः कम छः दस बार में कट गया, ठीक है। पाँच से काटेंगे, पाँच दुआ दस कट गया। ये हो गया क्या, ऊपर बचा नौ, नीचे क्या हो गया चार दूना आठ, यानी हो गया यह है नौ बटे आठ। जब नौ में भाग देंगे आठ से तो एक बार जाएगा पूरा पूरा दशमलव, एक बचा है, जीरो लगाएंगे दस हो जाएगा, आठ एक कम आठ बचेगा दो, दशमलव लगा जीरो बढ़ा सकते हैं, बीस हो जाएगा, आठ दूना सोलह बचेगा चार, फिर दस चालीस हो जाएगा वह, आठ पंजे चालीस, यानी दूरी हो जाएगा दोस्त एक दशमलव एक दो पाँच किलोमीटर। ओके, चलिए अब हम बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। प्रश्न नंबर तीन आपके सामने है, बताइए प्रश्न नंबर तीन में क्या कहा गया है और इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट करके बताइए क्या होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगर आप लोगों ने दो क्वेश्चन ईमानदारी से पढ़ा है दोस्त, तो तीसरा क्वेश्चन का जवाब आपका आना चाहिए। आप ये चेक करिए क्या हमने जो पढ़ा है उसको सीख पाया कि नहीं पाया।
सबसे इंपॉर्टेंट है आप उस बात को सीख पा रहे हैं नहीं, कि उस चीज़ को सीख पा रहे हैं कि नहीं सीख पा रहे हैं जो आपको सीखना है। ओके, आइए, एक रेलगाड़ी की औसत गति जब 50 किलोमीटर प्रति घंटा होती है तो 15 मिनट देरी से अपने गंतव्य पर पहुंचता है। रेलगाड़ी की गति क्या है? 50 किलोमीटर प्रति घंटा, तो 15 मिनट देरी से पहुंचता अपने गंतव्य पर, इसका मतलब वह 15 मिनट का समय एक्स्ट्रा ले लेता है। ओके भाई, चलिए, यदि औसत गति 60 किलोमीटर प्रति घंटा होती है, औसत गति क्या है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि 25 मिनट पहले ही पहुंच के वह बैठा रहता है रेलगाड़ी। बात समझ पाए नहीं? अगर वह 60 के स्पीड से रेलगाड़ी चलती है तो 25 मिनट पहले ही अपने गंतव्य पर पहले ही पहुंच के बैठ गया है, मतलब खड़ा हो गया ट्रेन, बैठेगा नहीं, खड़ा हो गया है। तो इसका मतलब उसने 25 मिनट का समय बचा लिया है। ठीक है भाई, 50 और 60 का अंतर क्या होगा? 10 हो जाएगा। गुणे यहाँ पर क्या होगा? 15, एक देखिए प्लस एक देखिए माइनस है, तो 15 और 25 जुटेगा तो 15 25 हो जाएगा दोस्त 40। ये मिनट है, इसको घंटा में बदलने के लिए 60 से भाग कर देंगे। ओके भाई, देखिए यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, 6 से काटेंगे 6 दहिया में 60 हो जाएगा, और ये 10 से 10 कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, 50 चौको दो सौ हो जाएगा, 50 चौको दो सौ, तो 200 किलोमीटर की टोटल दूरी है। और यही आपसे पूछा गया है, कहा है कि निम्नांकित में से कौन सी कौन सी तय की गई दूरी है, तो दूरी कितना तय कर रहा है? 200 किलोमीटर। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पर चलते हैं दोस्त। और अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है, बताइए क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर, बताएंगे जरा। प्रश्न नंबर 4 यहाँ पर आपके सामने आ गया है, बताइए क्या है इसका बिल्कुल सही उत्तर। चलिए सवाल को आप लोग पढ़िए पहले। अगर जो बच्चे नहीं समझ पाते हैं कि करना क्या है तो पहले भाई आप सवाल को ध्यान से पढ़िए। सवाल को पढ़ने में जब आप समय देंगे तब इसके बाद अगला जो सवाल होगा आप बहुत फास्ट कर पाएंगे। प्रैक्टिस करना इंपॉर्टेंट है, practice very very most important है, क्योंकि प्रैक्टिस से ही सब कुछ हो सकता है। अगर प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो बहुत चीज, बहुत सी चीज़ें छूट जाती हैं। चलिए प्रश्न नंबर 4 पर बात करते हैं। एक बस 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। एक बस है वह 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है और 10 मिनट देरी से अपने स्थान पर पहुंचती है। 80 के चाल से चल रही है बस, 10 मिनट देरी से अपने स्थान पहुंचती है, इसका मतलब उसने 10 मिनट का एक्स्ट्रा समय ले लिया है।
यदि यह बस 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती, बस 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती तो 8 मिनट देरी से पहुंचती। देखिए इस बार देरी से ही दोनों दिया गया है, तो लेकिन दूसरा जो देरी क्या है, 8 मिनट का है। 8 मिनट देरी यानी 8 मिनट देरी इसका मतलब 8 मिनट का समय एक्स्ट्रा लेता है। जब वो पचासी के स्पीड से चलती है बस तो 10 मिनट देरी से पहुंचती है, इसका मतलब 10 मिनट का समय वह एक्स्ट्रा ले रही है। लेकिन अगर स्पीड उसका 90 किलोमीटर प्रति घंटा है तो वह आठ की आठ मिनट देरी से पहुंचती है। इसका मतलब 90 के चाल से चलने पर वह 8 मिनट एक्स्ट्रा समय बस ले रही है। ओके भाई, देखिए 80 और 90 का अंतर क्या हो जाएगा, यहाँ से 10, 80 और 90 का अंतर क्या हो जाएगा, 10 गुना। अब दोनों ये प्लस प्लस है तो घटेगा अब, ठीक है, दोनों क्या है प्लस प्लस है तो घट जाएगा, तो 10 माइनस आठ करिए हो जाएगा 2, यहाँ से हो जाएगा 2। यह मिनट है, इसको घंटा में बदलिए 60 से भाग कर देंगे, यहाँ से देखिए कैंसिल हो जाएगा, यह कैंसिल हो जाएगा, 2 से काटेंगे 2 एक कम 2, 2 तिया छः, 3 से काटेंगे 3 तिया नौ, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस, तो आठ तिया चौबीस, इसका मतलब 24 किलोमीटर की दूरी उसको तय करनी है। अब प्रश्न में क्या पूछा है, प्रश्न में पूछा है अपनी यात्रा पूरी करने के लिए सही समय बताइए। 24 किलोमीटर की दूरी तय करती है, बात समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे हैं? तो पहले यह निकालिए कि जब 24 किलोमीटर 24 किलोमीटर की दूरी तय करती है, अगर हम 80 से भाग देंगे 24 में तो समय निकल के आएगा कितना वह समय बस ले रही है। आप 90 से भी भाग दे सकते हैं, यहाँ से भी आएगा, लेकिन बात क्या है, जब अगर आप 80 से भाग देंगे 24 में तो एक समय आएगा कि इतने समय बस अपने स्थान पर पहुंच जाती है, लेकिन ये वहां पर जब पहुंचती है तो जो समय आएगा उसमें वह 10 मिनट एक्स्ट्रा समय ले लेती है, तो उस 10 मिनट को घटाना पड़ेगा। बात समझ पाए नहीं समझ पाए? अगर आप 90 से भाग देते हैं तब क्या होगा, 90 से भाग देंगे, जो समय आएगा, जो भी समय आएगा उस समय में 8 मिनट एक्स्ट्रा समय ली है, तो इसका मतलब 8 मिनट उसमें से घटाना पड़ेगा। तो आप चाहे यहाँ से लेके लगा सकते हैं या फिर यहाँ से लगा सकते हैं, हम दोनों से बताएंगे। अगर आप 80 चाल लेकर चलते तब तब पर भी लगा सकते हैं, आंसर आएगा। 90 चाल लेकर चलते हैं तब पर भी आप आंसर निकाल सकते हैं। तो मैं दोनों से बताता हूँ। देखिए 24 किलोमीटर की दूरी है, 80 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, तो इतना समय उसको लगेगा। अब बताइए यह किलोमीटर है और यह क्या है, किलोमीटर प्रति घंटा। जो समय आएगा वह किसमें आएगा, घंटा में आएगा। तो घंटा को मिनट में बदलने के लिए 60 से कर देंगे यहाँ पर गुणा, ठीक भाई। काटिए, जीरो से जीरो कैंसिल, आठ तिया चौबीस, छः तिया अट्ठारह, यानी उसको अट्ठारह मिनट का समय लग रहा है बस को अपने गंतव्य तक पहुंचने में। अब इस अट्ठारह मिनट में जब पहुंचता है तो दस मिनट उसने एक्स्ट्रा समय ले लिया है, तो उसका वास्तविक समय क्या होगा, वास्तविक समय क्या होगा? अट्ठारह मिनट में वो पहुंच जाता है, जिसमें से जिसमें से वह दस मिनट का एक्स्ट्रा समय लिया है, तो इसका मतलब इसका वास्तविक समय क्या हो जाएगा, आठ मिनट। वास्तविक समय क्या होगा दोस्त, आठ मिनट इसका वास्तविक समय होगा। ओके भाई, देखिए अस्सी जब किलोमीटर प्रति घंटा की चाल लेकर चलते हैं तो इतना आएगा, लेकिन मान के चलिए आप चाहते हैं कि नहीं मैं नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की चाल को लेकर चलूंगा, तब देखिए तब चौबीस किलोमीटर की दूरी है, आपने नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय किया, तो इतना घंटा में आप अपने गंतव्य पर पहुंच जाते हैं। इसका मतलब इतने घंटे में बस अपने गंतव्य पर पहुंच जाती है। एक घंटा है, आप इसको मिनट बदल दीजिए साठ से गुणा करके, काटिए, जीरो जीरो कटेगा, और यहाँ से तीन तिया नौ, तीन अट्ठे चौबीस, तीन दूना छः, छः दूना बारह, सॉरी आठ दूना सोलह। जब वो बस नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो अपने गंतव्य पर वह सोलह मिनट में पहुंच जाती है। यह मिनट है, ठीक है भाई, यह मिनट है, सोलह मिनट में पहुंचती है। अब ये सोलह मिनट में पहुंचती है तो इसने देखा कि भाई हमने तो आठ मिनट लेट हो गया है, हमें क्या है, आठ मिनट लेट हो गया है। इसका मतलब सही समय क्या होगा, सही समय का मतलब वास्तविक समय, सही समय क्या होगा, सोलह मिनट पहुंचती है बस, जिसमें वह आठ मिनट से लेट है, यानी आठ मिनट उसने एक्स्ट्रा समय ले लिया, तो आठ मिनट घटा देंगे यहाँ से, सोलह में से आठ घटाएंगे तो क्या होगा, आठ मिनट। इसका मतलब आठ मिनट में वह उसका आठ मिनट में आठ मिनट जो है उसका वास्तविक समय है गंतव्य पर पहुंचने का। यहाँ से भी आठ आ रहा है, यहाँ से भी आठ आ रहा है। ओके भाई, आप कहीं से लगाइए ना, आंसर में कोई परिवर्तन नहीं होगा, बस आपको लगाने आना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, एक बार आप लोग सवाल को पढ़िए, वीडियो को पोस्ट करिए, आप पोस्ट करने के बाद आप इसका आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताइए।
कमेंट बॉक्स में हमें इसका आंसर बताइए, क्या है इसका बिल्कुल सही उत्तर। आइए पांचवा नंबर क्वेश्चन है आपके सामने, और प्रश्न में क्या कह दिया। प्रश्न ने कहा कि यदि कोई गाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चले तो अपने गंतव्य स्थान पर 11 मिनट देरी से पहुंचती है। ठीक है, अगर वह 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो वह 11 मिनट देरी से पहुंचती है, इसका मतलब 11 मिनट का समय उसने एक्स्ट्रा ले लिया। और यदि वह 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो, अगर वह 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो इस कंडीशन में वह केवल 5 मिनट देरी से पहुंचती है। यानी देरी तो दोनों है, यहाँ पर 11 मिनट देर, यहाँ 5 मिनट देर, तो प्लस कर देंगे, 50 और 40 का अंतर क्या हो जाएगा, 10। इन समय में अंतर क्या होगा, 11 और 5 में समय में अंतर क्या होगा, तो दोनों प्लस घटेगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ से 6 मिनट। मिनट को घंटा में बदलेंगे, 60 से भाग कर देंगे। ओके भाई, देखिएगा यहाँ से दो जीरो दो जीरो से कैंसिल, पाँच चौक बीस, छः से छः भी कट जाएगा, पाँच चौक बीस, यानी दूरी क्या है, 20 किलोमीटर दूरी है, दूरी है 20 किलोमीटर। पूछा क्या है इसमें, पूछा है कि जरा बताइए यात्रा पूरी करने के लिए गाड़ी का सही समय क्या है। तो इसमें भी आपसे सही समय पूछा गया है, तो सही समय जस्ट इसके पहले वाले सवाल में भी पूछा गया था। तो अगर आपने पहला समाज सवाल समझ में आ गया है आपको, अगर आप लोग इसको भी लगा लेंगे। सही समय निकालना है, आप चाल साठ को भी, सॉरी चाल जो है 40 को भी लेकर चल सकते हैं, 50 को लेकर चल सकते हैं। हम इस बार 40 को लेकर चलते हैं। अगर 20 किलोमीटर की दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलेंगे तो इतना समय लगेगा, एक घंटा में आएगा, इसको मिनट बदलिए 60 से गुना करके, 20 एक कम 20, 20 दूना 40, दो से काटेंगे 30 दूना 60, यानी 30 मिनट का समय लगेगा, 30 मिनट का समय लगेगा। अब ये 30 मिनट में अपने गंतव्य पर पहुंच जाती है, ये गाड़ी जो है 30 मिनट में अपने गंतव्य पर पहुंच जाती है, जिसमें से आपने क्या देखा कि 11 मिनट तो लेट है, यानी इसने 11 मिनट एक्स्ट्रा समय ले लिया है। तो इसका सही समय क्या हो जाएगा, सही समय क्या होगा, 30 माइनस का 11, तो घटाएंगे क्या हो जाएगा 19।
उन्नीस मिनट इसका बिल्कुल सही समय होगा, यानी उन्नीस मिनट में इसको अपने गंतव्य पर पहुंचना था। ओके भाई, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है, बताइए आप लोग एक बार। इसका आंसर क्या होगा? उन्नीस मिनट, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही उत्तर है। ओके, चलिए अब प्रश्न नंबर अगला चलते हैं। प्रश्न नंबर छह यहाँ पर आपके सामने है, बताइए छठवां प्रश्न का उत्तर क्या होगा। देखिएगा छठे प्रश्न में कहा गया, कहा गया है कि तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलकर पिंटू पाँच मिनट देरी से स्कूल पहुंचता है। तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है और पाँच मिनट देरी से पहुंचता है, इसका मतलब पाँच मिनट उसने समय एक्स्ट्रा ले लिया। यदि वह चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता, अगर चाल जो है चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो क्या होता है, पिंटू पाँच मिनट जल्दी पहुंच जाता है। पाँच मिनट जल्दी पहुंच जाता है यानी पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाता है। तो पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाता है, इसका मतलब पाँच मिनट वह समय बचा लेता है। ठीक है, अब आइए तीन और चार का डिफरेंट क्या है, एक आएगा। ठीक, समय का अंतर क्या होगा, पाँच और पाँच का, तो एक प्लस एक माइनस है, जुट जाएगा, पाँच पाँच दस हो जाएगा। भाई कैसे जुट जा रहा है, आप लोगों के अंदर कंफ्यूजिंग है कि कैसे जुट जा रहा है, तो देखिए घटाना होता है, पाँच प्लस है माइनस, इसमें से पाँच घटाएंगे तो पाँच माइनस माइनस प्लस पाँच क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा। ऐसे होता है, घट जाता है, मतलब जुट जाता है। जब घटाएंगे तो ये अंदर का जो चिन्ह है बदल जाएगा, इसीलिए हमने कहा कि एक प्लस है एक माइनस है तो इसको जोड़े देंगे, घटाएंगे तो जुट जाता है। तो पाँच पाँच दस हो जाएगा। और ये दस क्या है, यह दस है मिनट, आप इसको बदलेंगे किसमें, घंटा में। ओके भाई, दस को बदलेंगे घंटा में तो क्या हो जाएगा, तो देख लीजिए क्या हो जाएगा। इसको काटेंगे जीरो जीरो कैंसिल, तीन एक कम तीन, तीन दूना छः, दो से काटेंगे दो दूना चार, तो इसका सब क्या होगा आंसर, दो किलोमीटर। दो किलोमीटर इसका बिल्कुल सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझ गए होंगे आप लोगों ने। आइए अब अगला क्वेश्चन, प्रश्न नंबर सात। प्रश्न नंबर सात में क्या कहा गया है, पढ़िए सवाल को, बताइए, आंसर दीजिए क्या कहा गया है प्रश्न नंबर सात में और इसका आंसर क्या होगा। सात नंबर प्रश्न में कहा गया कि यदि मैं चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलूं तो मेरी बस दस मिनट पहले छूट जाती है। बात को ध्यान समझिएगा, अगर मैं चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता हूं, ठीक, तो मेरी जो बस है ना, इस बस स्टैंड तक पहुंचने का जो मेरा समय है उससे मैं दस मिनट लेट हो जाता हूं और बस रफू चक्कर हो जाती है वहां से। बात समझ पाए नहीं? यानी आपने इस बस स्टैंड पर पहुंचा है जब चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से, तो आपने देखा वहां पर जब आपने इंक्वायरी किया तो भी कहा कि अभी चार दस मिनट पहले दस मिनट पहले बस यहाँ से छूट गई है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ आप दस मिनट लेट हैं, दस मिनट आप बस स्टैंड पर देरी से पहुंचे हैं। तो दस मिनट लेट पहुंचे, इसका मतलब आपने बस स्टैंड पर पहुंचने के लिए दस मिनट का एक्स्ट्रा समय ले लिया। ओके भाई, फिर कहा कि नहीं अगली बार मैं आऊँगा ना तो चाल बढ़ा कर आऊँगा। तो कहा कि यदि मैं पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलूं, इस बार चाल क्या कर दिया है, पाँच किलोमीटर प्रति घंटा कर दिया है। तो कहा कि मैं बस के लिए पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाता हूं। अब बस निकल के दिखाई हमसे, पाँच मिनट बस बस निकलने से पाँच मिनट पहले ही वहां पर बस स्टैंड पर विराजमान है, बैठा हुआ है। तो इसका मतलब उसने पाँच मिनट का समय क्या कर लिया, बचा लिया, यानी कम लिया है पाँच मिनट। देखिए तो कहा है कि मुझे बस अड्डे तक जाने के लिए कितनी चलनी होता है, चलना होता है, यानी बस स्टैंड तक की दूरी आपसे पूछा गया है। देखिएगा यहाँ से चार और पाँच का अंतर क्या हो जाएगा, यहाँ से एक, समय का अंतर क्या होगा यहाँ से एक प्लस एक माइनस तो पंद्रह हो जाएगा। इसको घंटा में बदलेंगे, साठ से भाग देंगे, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह चौको साठ, चार चार से कैंसिल, बचेगा क्या पाँच, यानी दूरी क्या है पाँच किलोमीटर की दूरी है घर से लेकर बस स्टैंड तक। पाँच किलोमीटर ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। प्रश्न नंबर आठ पर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा आपके सामने है, बताइए। श्रीमान यक्ष अपने कार्यालय अपने स्कूटर से 30 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाने पर 6 मिनट जल्दी पहुंच जाते हैं। स्कूटर से चलते हैं 30 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से, तो क्या होता है 6 मिनट जल्दी पहुंच जाते हैं, यानी उसने वहां पर पहुंचा तो 6 मिनट का समय बचा लिया। 6 मिनट जल्दी पहुंचने का मतलब क्या हुआ कि वहां पर पहुंचे 6 मिनट उसने समय क्या कर दिया, बचा लिया। ये तो जल्दी होता है। मान लीजिए कहीं आप जाते हैं और आपको 8 बजे पहुंचना है, आपने देखा कि हमने तो सात बज के अंठावन मिनट पे यहाँ पर आ गया, इसका मतलब आपने 2 मिनट जल्दी पहुंच गए आप, तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपने 2 मिनट का समय बचा लिया। तो इसने 6 मिनट का समय बचा लिया, माइनस का 6 कर देंगे। कहा कि यदि वे 24 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से स्कूटर चलाएं तो 5 मिनट देरी से पहुंचते हैं। अगर स्कूटर 24 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलाते हैं तो 5 मिनट देरी से पहुंचते हैं, यानी 5 मिनट का उसने एक्स्ट्रा समय ले लिया है। तो यहाँ पर 5 मिनट प्लस कर देंगे, नीचे क्या हो जाएगा, आगे क्या पूछा है, तो उनके कार्यालय की दूरी बताना है। नीचे क्या लिखा जाएगा, तीस और चौबीस का अंतर छः गुना समय का अंतर क्या हो जाएगा, माइनस छः प्लस पाँच, तो यह हो जाएगा छः पाँच ग्यारह, जुटेगा एक माइनस एक प्लस जुटेगा। यह मिनट में है, घंटा में बदलेंगे साठ से भाग कर देंगे, यहाँ से कटेगा, ठीक है, छः चौको चौबीस हो जाएगा, चार से काटेंगे यहाँ से, तो यहाँ से चार से काटेंगे, दो से काटेंगे अगर हम, दो से काटते हैं अगर, तो दो दूना चार और दो तिया छः, तीन से काटेंगे कट जाएगा, तो ग्यारह दूना क्या हो जाएगा चला यहाँ से बाईस किलोमीटर, बाईस किलोमीटर की दूरी है उसके कार्यालय की। ओके, तो इसका उत्तर क्या होगा, बाईस किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी में दिया गया है। आइए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है। अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है प्रश्न नंबर नौ। एक व्यक्ति को एक निश्चित स्थान पर नियत समयानुसार पहुंचना है। नियत जो समय दिया गया होगा कि इस टाइम पहुंच जाना है, उस टाइम पहुंचना है। उसे पता चलता है कि यदि मैं तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलूं तो बीस मिनट देरी से वहां पहुंचेगा। अगर वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो बीस मिनट देरी से पहुंचेगा, इसका मतलब बीस मिनट का उसने समय एक्स्ट्रा ले लेगा। लेकिन चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले तो दस मिनट पहले ही पहुंच जाएगा, यानी दस मिनट का समय बचा लेगा। ठीक, तो दूरी पूछा है यहाँ भी, तीन और चार का अंतर एक, समय का अंतर क्या हो जाएगा, एक प्लस एक माइनस जुटेगा, बीस दस तीस बटे ये मिनट में है, घंटा बदलेंगे साठ से भाग करेंगे, तीस दूना साठ, दो से काटेंगे दो दूना चार, तीन दूना छः, छः किलोमीटर की दूरी यहाँ से निकल जाएगी। ओके, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर दस पर चलते हैं। अब दसवां नंबर प्रश्न देखिएगा। प्रश्न नंबर दस में क्या कहा गया है समझिए। प्रश्न नंबर दस में कहा गया है कि यदि कोई गाड़ी यदि कोई गाड़ी चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की प्रति घंटा पर चले तो अपने गंतव्य स्थान पर ग्यारह मिनट देरी से पहुंचती है। अगर 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है तो 11 मिनट देरी से पहुंचती है, इसका मतलब इसने 11 मिनट का समय ज़्यादा ले लिया। यदि वह 50 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चले पचास की चाल से चले तो केवल पाँच मिनट ही देरी से पहुंचती है, यानी यहाँ पर वह पाँच मिनट का समय ज़्यादा लेगी। ठीक, तो पूछा यहाँ पर समय, सही समय बता दीजिए कितना होगा। तो सबसे पहले आप दूरी निकाल लीजिए। आप दूरी यहाँ से निकाल लेंगे, तो निकालेंगे कैसे, चालीस और पचास का अंतर क्या होगा, दस हो जाएगा। समय का अंतर क्या हो जाएगा, दोनों प्लस है घटेगा तो छः हो जाएगा, बटे साठ कर देंगे। ठीक, यहाँ से जीरो जीरो सौ कैंसिल, छः छः से कैंसिल, चार पंजे बीस, चार पंजे क्या हो जाएगा, बीस किलोमीटर की दूरी है। सही समय बताना है तो सही समय निकालने के हमने दो सवाल आपको बता ही रखा है, आप लोग समझ गए होंगे तो निकाल सकते हैं। तो ज़रा आप लोग, आप लोगों से मैं चाहता हूं कि इसका आप लोग कमेंट करके बताइए कि सही समय क्या होगा, सही समय क्या होगा। आप लोग कमेंट करिए, बताइए चार विकल्प में से कौन सा विकल्प सही है। आप लोग कमेंट करके यह बता दीजिए कि इसका सही समय कितना होगा। ओके भाई, चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह यहाँ पर आपके सामने दिया गया है और इसमें क्या कहा है कि एक छात्र अपने विद्यालय ढाई किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाने पर छः मिनट देरी से पहुंचता है। ढाई किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलता है तो ढाई का मतलब क्या, पाँच बटे दो, छः मिनट देरी से पहुंचता है, छः मिनट उसने एक्स्ट्रा समय ले लेता है। यदि तीन किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चले तो क्या करता है वह, दस मिनट पहले ही पहुंच जाता है, यानी दस मिनट समय वह बचा लेता है। नीचे क्या होगा, यहाँ भी आपसे दूरी पूछा गया है तो नीचे क्या लिखा जाएगा, दोनों का अंतर, इसका अंतर निकालिए कितना होगा, तीन, पाँच बटे दो का अंतर क्या होगा, तीन दूना छः, तीन दूना छः, छः में से पाँच गया तो तीन दूना छः, छः में से पाँच गया तो एक बटे दो, इसका अंतर क्या होगा, एक बटे दो हो जाएगा। ओके, समय का अंतर क्या हो जाएगा, एक प्लस एक माइनस सोलह बटे साठ। ठीक है भाई, सोलह बट्टे में साठ हो जाएगा, ये पलट के चल जाएगा दो ऊपर, दो पलट के ऊपर चल जाएगा, नीचे एक होगा और दो कहाँ चल जाएगा, ऊपर चला जाएगा। अब काट पीट इसको करेंगे, काट पीट करेंगे तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिएगा यहाँ से दो तिया छः दहिया में साठ, ठीक है भाई, छः दहाई में साठ, यहाँ से हो गया पाँच बटे दो गुना सोलह बटे दस, पाँच दूनी दस, दो दूनी चार, चौको सोलह, यानी इसका उत्तर क्या हो गया, चार किलोमीटर इसका उत्तर आ जाएगा। दूरी कितना है, चार किलोमीटर है। बस कैलकुलेशन आपको समझना है, कैलकुलेशन कैसे करना है आपने समझ गया होगा। ठीक है भाई, कैलकुलेशन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है इसमें। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपके सामने है, देखिए बताइए इसका उत्तर क्या होगा। आप लोग कमेंट भी करते रहिए, कमेंट में आप लोग आंसर बताएंगे तो हमें लगेगा कि हमें जो हमने चीज़ आपको बताया है वह आपको समझ में आ गया। अगर आप कमेंट नहीं करते हैं तो हम कैसे जान पाएंगे कि आपको समझ में आया कि नहीं आया है। बस आप लोग एक कमेंट भी करते रहिए। ठीक है भाई, आज आइए अगला क्वेश्चन बारह नंबर प्रश्न में चलते हैं। बारहवें प्रश्न में क्या कहा गया है कि पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलने पर एक छात्र अपने विद्यालय पंद्रह मिनट पहले पहुंच जाता है। अगर पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो पंद्रह मिनट पहले ही पहुंच जाता है, इसका मतलब पंद्रह मिनट का समय उसने बचा लिया। तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलने पर अगर वह तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है तो नौ मिनट देरी से जाता है, इसका मतलब नौ मिनट उसने समय एक्स्ट्रा ले लिया। ठीक, दूरी पूछा है, पाँच और तीन का अंतर क्या हो जाएगा, यहाँ से दो हो जाएगा। समय का अंतर क्या हो जाएगा, पंद्रह और नौ चौबीस, क्योंकि एक प्लस एक माइनस है, चौबीस मिनट घंटा बदलने के लिए साठ से भाग। ठीक, देखिए बारह दूनी चौबीस, बारह पंजे साठ, पाँच पाँच से कैंसिल, दो दो से कैंसिल, तीन किलोमीटर दूरी है। इसका उत्तर क्या होगा, तीन किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी। ठीक, एक बार आप लोग कमेंट करिए भैया, बताइए कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न यहाँ पर चलते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर आपके सामने है, देखिएगा प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह यहाँ पर आपके सामने है और इस प्रश्न को आप लोग आंसर हमें बताइए कितना होगा। हरी अपने घर से पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलकर अपने कार्यालय तीन मिनट देरी से पहुंचता है। पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है और तीन मिनट देरी से, इसका मतलब तीन मिनट उसने समय एक्स्ट्रा ले लेता है। अगले दिन वह अपनी गति एक किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा देता है, तो इसका मतलब अगले दिन किस स्पीड से चलेगा वह, छः की स्पीड से। पाँच तो था ही पहले, लेकिन एक किलोमीटर बढ़ा देता है, इसका मतलब छः के चाल से चलता है अब।
तो इस कंडीशन में क्या होता है, वह तीन मिनट पहले ही पहुंच जाता है, तीन मिनट उसने समय बचा लिया। दूरी पूछा है, दूरी पूछा है, पाँच और छः का अंतर एक, तीन और तीन का अंतर छः, बटे यहाँ गुणा का चिन्ह लगाएंगे साठ। ठीक है भाई, छः से काटेंगे छः दहिया में साठ, पाँच दूनी दस, दो तिया छः, यहाँ से हो जाएगा उत्तर तीन किलोमीटर। तीन किलोमीटर इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर सी। आइए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिएगा। प्रश्न नंबर चौदह यहाँ पर आपके सामने है और चौदह नंबर प्रश्न का आंसर बताएंगे आप लोग, कमेंट करके बताइए क्या है इसका बिल्कुल उत्तर। मैं आपके उत्तर का इंतजार कर रहा हूँ, बताइए क्या है इसका बिल्कुल सही उत्तर। चलिए भाई, प्रश्न को पढ़िए, समझिए। अब तक को, अब तक आपने तेरह प्रश्न कर चुके हैं, तो अब आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आ गया होगा कि अब मैं ऐसे सवाल को लगा लूँगा, मेरे से ऐसे सवाल नहीं छूट सकते हैं पेपर में। ठीक, अब कॉन्फिडेंस आ गया होगा। आइए चौदह नंबर क्वेश्चन कहा है कि यदि मैं पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता हूं तो मेरी गाड़ी सात मिनट पहले ही छूट चुकी होती है। क्या कहा? यदि मैं पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता हूं तो मेरी जो गाड़ी है ना, वह गाड़ी मेरे से सात मिनट पहले ही छूट चुकी होती है। इसका मतलब वह अपने वो बस स्टैंड जो पहुंचता है, यानी जो भी गाड़ी हो, गाड़ी कोई भी हो, अपने जब गाड़ी स्टैंड पर पहुंचता है तो देखता भैया कि सात मिनट पहले ही गाड़ी चली गई है, तो इसका मतलब इसने क्या कर दिया, सात मिनट देरी से पहुंचता है, इसका मतलब सात मिनट का समय इसने एक्स्ट्रा ले लेता है। ओके, कहा कि यदि मैं छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलूं तो मैं स्टेशन पर गाड़ी छूटने से पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाऊंगा। अगर छः की चाल से चलता है तो पाँच मिनट पहले ही पहुंच जाऊंगा, इस यानी इसने पाँच मिनट का समय बचा लिया, तो पाँच मिनट माइनस कर देंगे। ठीक, आपसे पूछा है दूरी, दूरी पूछा है तो यहाँ से देखिए पाँच और छः का अंतर एक, ठीक है भाई, गुणा गुना का सिंबल लगाएंगे और समय का अंतर क्या हो जाएगा, एक प्लस एक माइनस सात पाँच बारह, यह मिनट है, घंटा में बदलिए साठ से भाग दीजिए, बारह पंजे साठ से साठ कैंसिल, क्या बचेगा यहाँ से छः किलोमीटर। छः किलोमीटर इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, छः किलोमीटर इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके भाई, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अब हम आगे चलते हैं और आगे चलते हैं, आज का यह लास्ट प्रश्न है दोस्त, और मैं आपसे इस लास्ट प्रश्न का आंसर चाहता हूं, तो जरा आप लोग इस प्रश्न का आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
लास्ट प्रश्न पंद्रह नंबर प्रश्न है और यह आज का लास्ट प्रश्न है। इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ऐसा मैं विश्वास करता हूं कि आपने चौदह प्रश्नों का जवाब हमसे पढ़ा है, हमसे लिया है। चौदह प्रश्न को हमने आपके सामने उसका आंसर दिखाया है, कैसे लगाना है, हर चीज़ बता दिया है। पहले क्वेश्चन में हमने आपको बताया कि इसके तीन मेथड होते हैं और तीनों मेथड से आप सवाल को लगा सकते हैं। ओके, हालांकि आपको तीनों मेथड समझ में आ गया होगा। तो आप लोग जो मेथड आपको अच्छा लगता है बस उसी पर प्रैक्टिस करिए और इस प्रश्न का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। I hope आपको सवाल समझ में आया है। तो फिर आप लोग अगर आपको किसी भी क-, किसी भी टॉपिक में, किसी भी चैप्टर में आपको समस्या है तो कमेंट करके बताइएगा, टॉपिक बताइए, चा-, चैप्टर का नाम बताइए। अगला वीडियो आपके डिमांड के अनुसार मैं बना दूंगा और आपकी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। ओके भाई, तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।